जिसने विश्व भर में पूरी मानुजाती को संकट में डाल दिया है जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था जब दिया विश्व युद्ध हुआ था तब भी इतने देश युद्ध से प्रभावित नहीं हुए थे जितने आज कोरोना की इस बिमारी से है पिछले दो महने से हम निरंतर दुनिया भर से आ रहे कोरोना वाइरस से जुड़ी चिंताजनक खबरें देख रहे हैं सुन रहे हैं इन दो महनों में भारत के 130 करोड नागरीकों ने कोरोना जैसी वैश्विक महामरी का डटकर मुकाबला किया है सभी देश्वासियों ने आवश्यक सावधानिया बरतने का भरत्सक प्रयास भी किया है लेकिन बीते कुछ दिनों से एक ऐसा माहोल बन रहा है ऐसा लग रहा है जैसे हम संकर से बचे हुए है ऐसा लगता है सब ठीक है वैश्विक महामारी कोरोना से निश्चिन्त हो जाने की ये सोच सही नहीं है इसलिए प्रतेग भरत्वासी का सजग रहना सतक रहना बहुत आवश्चक है साथियों आपसे मैंने जब भी जो भी मांगा है मुझे कभी भी देश्वासियों ने निराश नहीं किया है ये आपके आशिरवात की ताकत है कि हम सम्मिल तरके अपने नरधारित लक्षों की तरफ आगे बढ़ रहे हैं प्रयास सफल भी होते हैं आज मैं आप सभी देश्वासियों से 130 करोर देश्वासियों से आप सब से कुछ मांगने आया हूँ मुझे आपके आने वाले कुछ सब्ताह चाहिए आपका आने वाला कुछ समय चाहिए मेरे पैरे देश्वासियों अभी तक विज्ञान कोरोना महामारी से बचने के लिए कोई निश्चित उपाई नहीं सुजा सका है और नहीं इसकी कोई वैक्सिन बन पाई है ऐसी स्थिति में हर किसी की चिंता बढ़ने बहुत स्वाभाविक है दुनिया के जिन देशों में कोरोना का वाइरस और उसका प्रभाव ज़्यादा देखा जा रहा है वहाँ अध्यन में एक और बात सामने आई है इन देशों में शुरुआती कुछ दिनों के बात अचानक बिमारी का जैसे विस्फोट हुआ है इन देशों में कोरोना से संकर्मित लोगों के संख्या बहुत तेजी से बढ़ी है भारत सरकार इस्थीती पर इस वैश्विक महामारी के फैलावे के इस ट्रैक रिकॉर्ड पर पूरी तरह नजर रखे हुए हैं हाला कि कुछ देश ऐसे भी हैं जिनों ने आवश्यक निर्ड़े भी किये और अपने यहां के लोगों को ज्यादा से ज्यादा आइसोलेट करके स्थीती को संभाला है और उसमें नागरीकों की भूमी का बहुत एहम रही है भारत जैसे 130 करोड की आबादी वाले देश के सामने और हम वो देश हैं जो विकास के लिए प्रैतनेशिल देश है और हम जैसे देश पर कोरोना का यह संकट सामाने बात नहीं है आज जब बड़े-बड़े और विक्षित देशों में हम इस वैश्विक महामारी का व्यापक प्रभाव देख रहे हैं तो भारत पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा यह मानना गलत है और इसलिए इस वैश्विक महामारी का मुकाबला करने के लिए दो प्रमुग बातों की आवश्यक्ता है पहला संकल्प और दूसरा संयम संकल्प और संयम आज 130 करोर देशवासियों को अपना संकल्प और द्रड करना होगा कि हम इस वैश्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरिक के नाते अपने कर्तव्यका पालन करेंगे केंद्र सरकार, राज सरकारों के दिशान, निर्दोशों का पूरी तरह से पालन करेंगे आज हमें ये संकल्प लेना होगा कि हम स्वयम संक्रमित होने से बचेंगे और दूसरों को भी संक्रमित होने से बचाएंगे साथियों इस तरह की वैश्विक महामारी में एक ही मंत्र काम करता है हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ ऐसी स्थिति में जब इस बिमारी की कोई दवा नहीं है तो हमारा खुद का स्वस्थ बने रहना यह सबसे पहली आवश्यक्ता है इस बिमारी से बचने और खुद के स्वस्थ बने रहने के लिए दूसरी अनिवारियता है वो है संयम और संयम का तरीका क्या है बीड से बचना घर से बाहर निकलने से बचना आजकल जिसे सोशिल डिस्टंसिंग कहा जा रहा है कोरोना वैश्विक महामारी के इस दौर में यह सोशिल डिस्टंसिंग यह बहुती ज़्यादा आवशक है और कारगर भी है हमारा संकल्प और संयम इस वैश्विक महामारी के प्रभाव को कम करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है और इसलिए अगर आपको लगता है कि आप ठीक हैं अपको कुछ नहीं होगा आप ऐसे ही मार्केट में घुनते रहेंगे इसरकों पर जाते रहेंगे और कॉरोना से बचे रहेंगे मैं समझता हूँ यह सोच सही नहीं है ऐसा करके आप अपने साथ और अपने प्रिये जनों को अपने परिवार के साथ अन्याय करेंगे इसलिए मेरा सभी देशवासियों से यह आगर है कि आने वाले कुछ सब्ताह तक जब बहुत जरूरी हो तभी अपने घर से बाहर निकले जितना संभव हो सके आप अपना काम चाहे बिजनेस से जुड़ा हो आफिस से जुड़ा हो हो सके तो अपने घर से ही करें जो सरकारी सेवाओं में हैं अस्पताल से जुड़े हैं जनप्रतिनी दी हैं जो मिडिया कर्मी हैं इनकी सक्रियता तो आवशक है लेकिन समाज के बाकी सभी लोगों को खुद को बाकी भीड़वार से बाकी समारों से आईसोलेट कर लेना चाहिए मेरा एक और आग्रह है कि हमारे परिवार में जो भी सीनियर सिटिजन्स हो 60-65 वर्ष की आयू के उपर के व्यक्ति हो वो आने वाले कुछ सब्ता तक गर से बाहर न निकले मैं फिर से आग्रह करता हूं 60-65 से उपर की आयू वाले हमारे सभी परिवार के जन्स गर से बाहर न निकले है कि हो सकता है कि वर्तमान पीड़ी पुरानी कुछ बातों से परिचित नहीं होगी है लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं मैं जो जब छोटा था उस समय हम अनुभव करते थे उस समय जब युद्ध की स्थिती होती थी तो गाउं गाउं ब्लेक आउट किया जाता था शिशे पर भी कागज लगा दिया जाता था बंद लाइट बं रखी जाती थी लोग रात भर चौकी करते थे और युद्ध न न हो तो भी साल में एक दो भारतो वहां के जो नगरपाली काई होती थी वो जागुरू को करके ये ब्लेक आउट का डिल भी करवाती थी लोगों का आदत बनी रहे इसके इसके लिए प्रयास करती थी और इसलिए मैं आज प्रतेग देशवासी से एक और समर्थन माँग रहा हूँ ये है जनता कर्फ्यू जनता कर्फ्यू यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू इस रविवार याने दो दिन के बाद 22 मार्च को 22 मार्च रविवार को सुबे 7 बजे से रात 9 बजे तक सभी देशवास्यों को जनता कर्फ्यू का पालन करना है इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरीक गरों से बहार न निकले न सडक पे जाए न महले में या सोसाइटी में इकत्रे हो अपने घरों में ही रहे हाँ जो आवशक सेवां से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है लेकिन एक नागरीक के नाते न हम जाएं और हम देखने के लिए भी न जाएं साथियों 22 मार्ज को हमारा ये प्रयास हमारे आत्मसंयम देश हित्मे करतेवे पालन के संकल्प का एक मजबूत प्रतीक होगा 22 मार्ज को जनता कर्फ्यू की सफलता इसके अनुभव हमें आने वाली चुनोत्यों के लिए भी तयार करेंगे मैं देश की सभी राज्य सरकारों से आगरे करूंगा कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नित्रुत्व करें हमारे देश में कई संगठन है एंसी सी हैं एनसेस हैं कई वा संगठन है सिबिल सुसाइटी है खेलकुत के संगठन है कई प्रकार के संगठन है धार्मिक संगठन है सामाजिक संगठन है सब कोई सबसे मैं अनुरोद करूंगा कि अभी से लेकर रविबार तक इस जनता कर्फ्यू का संदेश लोगों तक पहुंचाएं लोगों को जागरुक करें आप ये भी कर सकते हर दिन दस नए लोगों को फोन करके आप इस वैश्विक महामारी के समन्द में नागरिक को करने वाले काम जनता कर्फ्यू की बात उनको समझाएं उनको बताएं मेरे प्यारे देश्वासियों ये जनता कर्फ्यू एक प्रकार्चे हमारे लिए भारत के लिए एक कसोटी की तरह होगा ये कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के ख़़ाब लड़ाए के लिए भारत किता तयार है ये देखने और परेखने का भी समय है आपके इन प्रयासों के बीच जनता कर्फ्यू के दिन 22 मार्च को रविवार को ही मैं आप से एक और सहीयोग चाहता हूँ साथियों पिछले दो मेहनों से लाखों लोग अस्पतालों में एरपोर्ट पर दप्तरों में शहर की गलियों में दिन रात काम में जुटे हुए हैं चाहिए डॉक्टर हो नर्सीस हो हॉस्पिटल का स्टाफ हो सफाई करने वाले हमारे भाई बेहन हो ऐरलाइन्स के करमचारी हो सरकारी करमचारी हो पुलीस करमी हो मिडिया करमी हो रेलिवे, बस, आटो रिक्षा की सुविदा से जुड़े लोग हो होम डिलिवरी करने वाले लोग हो ये लोग अपनी परवा न करते हुए दूसरों की सेवा में लगे हुए है आज की परिस्तितियां देखें तो ये सेवाएं सामान्य नहीं कही जा सकते आज खुद भी इनके संक्रमित होने का पूरा खत्रा मोल लेते हैं बावजुद इसके ये अपना करतव्य भी निभा रहे हैं हर किसी की सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं ये अपने आप में राश्ट रक्षक की तरह कोरोना महामारी और हमारे बीच में एक शक्ती बनकर के खड़े हैं देश ऐसे सब छोटे बड़े व्यक्तियों का संगठनों का कृतग्या है मैं चाहता हूं कि 22 मार्च रभिवार के दिन हम ऐसे सभी लोगों को धन्यवाद अर्पित करें और धन्यवाद कर अर्पित करने का तरीका भी देश के एक एक व्यक्ति को जोड सकता है रभिवार को यहने जनता करिफ्यू के दिन शाम को ठिक पांच बजे हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर या बालकनी में या खीडकियों के सामने खड़े होकर पांच मिनिट तक रभिवार को शाम को पांच बजे पांच मिनिट तक ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करें और आभार कैसे व्यक्त करेंगे ताली बजा करके थाली बजा करके गंटी बजा करके हम उनके प्रती अपनी कृतग्यता व्यक्त करें उनका होसला बढ़ाएं उनको सेल्यूट करें पूरे देश के स्थानिय प्रसासन से भी मेरा आग्रह है कि 22 मार को पांच बजे साहरन की आवाज से इसकी सुचना लोगों तक पहुँचाए सेवा पर्मो धर्म के हमारे समस्कारों को मानने वाले ऐसे देश वास्यों के लिए हमें पूरी स्रद्धा के साथ अपने भाव व्यक्त करने चाहिए साथियों संकट के इस सबय में आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारी आवशक सेवाओं पर हमारे होस्पिटलों पर दबाव बढ़ना नहीं चाहिए ताकि हमारी होस्पिटल की व्यवस्थाओं को हमारे डॉक्टरों को हमारे परामेडिकल स्टाप को इस मामारी के लिए प्रात्फिक्ता देने की सुविदा बने और इसलिए मेरा सभी देशवाश्यों से आगर ये भी है कि रूटिंग चैवकप के लिए अस्पताल जाने की हमारी जो भी आदत रही हो उससे बचना चाहिए जितना बच सके बचना चाहिए आपको बहुत जरूरी लग रहा हो तो अपनी जान पहचान वाली डॉक्टर आपके फैमिली डॉक्टर या अपने रिस्तेदारी में जो डॉक्टर हो उनसे फोन कर फोन पर ही उनसे आवश्यक सला ले ले अगर आपने इलेक्टिव सर्जरी जो बहुत आवश्यक न हो ऐसी सर्जरी उसकी कोई डेट ले रखी है तो मेरा आगर है कि इसे भी आगे बढ़वा दें एक महिना बयात की तारीख ले दे साथियों इस वैश्वीक महमारी का अर्थ ववस्ता पर भी व्यापक प्रभाव पड़ रहा है कोरोना महमारी से उत्पन हो रही आर्थिक चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने भारत सरकार के वित्वमत्री के नेत्रूत में फाइनास मिनिश्टर के नेत्रूत में ने एक कोविट नाइंटीन एकोनौमिक रिस्पोंज टास्क फॉर्स इसके गठन का फेस्ला लिया है ये टास्पोर्स साहरे स्टेक होल्डर से नियमित संपर्ग में रहते हुए फिडबेक लेते हुए हर परिस्थिति का आकलन करते हुए निकड भविश में फैसले लेगी ये टास्पोर्स ये भी सुनिशित करेगी कि आर्थिक मुश्किलों को कम करने के लिए जितने भी कदम उठाए जाएं उन पर प्रभावी रुप से अमल हो निश्चित तोर पर ये महामारी ने देश के मध्यमवर्ख, निम्न मध्यमवर्ख और गरीब के आर्थिक हितों को भी गहरी क्षति पहुँचाए दी है संकड के इस समय में मेरा देश के व्यापारी जगत उच्च आएवर्ख से भी आग्रह है कि अगर संभव है तो आप जिन जिन लोगों से सेवाएं लेते हैं उनके आर्थिक हितों का ध्यान रखे हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में ये लोग दपतर ना आपाएं आपके घर ना आपाएं ऐसे में उनका वेतन न काटें पूरी मानवियता के साथ संवेदन सिलता के साथ फैसला लें हमेशा याद रखेगा उन्हें भी अपना परिवार चलाना है अपने परिवार को बिमारी से बचाना है मैं देश वासियों को इस बात के लिए भी आस्वस्त करता हूं कि देश में दूद्ध खाने पिने का सामान दवाईयां जीवन के लिए जरूरी ऐसी आवश्यक चीजों की कमी ना हो इसके लिए तमाम कदम उठाये जा रहे हैं यह सप्लाय कभी रोका नहीं जाएगा इसलिए मेरा सभी देश वासियों से याग्रह है कि जरूरी सामान संग्रह करने की होड़ न लगाए आप पहले जैसे करते हैं वैसे ही सामान रुपसे ही खरिदारी करें पैनिक बाइंग यह कता ही ठिक नहीं है उसको न करें साथियों पिछले दो महिनों में 130 करोड भारतियों ने देश के हर नागरिक ने देश के सामने यह जो संकट आया है उस संकट को देश वासियों ने अपना संकट माना है भारत के लिए समाज के लिए देश वासियों से जो बन पड़ा है हर किसी ने किया है मुझे भरोसा है कि आने वाले समय में भी हम सभी देश वासि अपने कर्तवियों का अपने दाईत्वों का इसी तरह निर्वाह करते रहेंगे हाँ मैं मानता हूँ कि ऐसे समय में कुछ कठिनाईया भी आती है आशंकाओं और अफ्वाओं का वातावरन भी प्यादा होता है कई बार एक नागरिक के तौर पर हमारी अपेक्षाएं भी पूरी नहीं हो पाती फिर भी ये संकट इतना बड़ा है और वैश्विक है एक देश भी दूसरे देश को मदद नहीं कर पा रहा है ऐसी स्थिति में सारे देशवास्यों को इन दिक्कतों के बीच द्रड संकल्प के साथ इन कठिनाईयों का मुकाबला करने कई भी आवशक्ता है साथियों हमें अब वी अपना सारा सामर्थ्य खुद को बचाने के लिए कोरोना से बचने के लिए ही प्राथ्पिक्ता देनी है आज देश में केंद्र सरकार हो राज्य सरकारे हो स्थानिय निकाय हो पंचायते हो जन प्रतिनिदी हो या फिर सिबिल सुसाइटी हर कोई अपने अपने तरीके से इस वैश्विक महामारी से बचने में अपना योगदान दे रहा है आपको भी अपना पूरा योगदान देना है यह आवश्विक महामारी के इस वातावर्ण में मानव जाती विजई हो भारत विजई हो मेरे पैरे देश्वासियों कुछ दिन में नवरात्री का परवा आ रहा है यह शक्ति उपासना का परवा है भारत पूरी शक्ति के साथ आगे बढ़े इस संकल्प को ले करके आवश्चक संयम का पानन करते हुए आओ हम भी बचें देश भी बचाएं जग को भी बचाएं फिर एक बार मैं आगरह करूँगा जनता कर्व्यू के लिए मैं आगरह करूँगा सेवा करने वालों का धन्यवाद करने के लिए आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद झाल एन्टेंडी वीडियो नच्चिंदा आइते वो लाइक वेस कोंडी लेद अंटे वो कामेंट चेंडी एपटि कपडु माँ वीडियो स्चूडालांटे सब्सक्राइब चेस कोंडी